नमस्ते बच्चों, चलिए आज की कक्षा की शुरुआत करते हैं सुविचार से। वो है, वो बदलाव खुद में लाइए जिसे आप दुनिया में देखना चाहते हैं। यह सुविचार महात्मा गांधी जी द्वारा बताया गया है बच्चों। हम जब पाठशाला में होते हैं तो हम हमेशा दूसरों को देखते हैं और दूसरों के लिए बोलते हैं कि इसने अपना काम समय पे करना चाहिए, इसने लोगों से अच्छी अच्छी अच्छे तरीके से बात करना सीखना चाहिए। पर हमें क्या करना है बच्चों कि दूसरों को बदलने के पहले, दूसरों को ऑब्ज़र्व करने के पहले हमें खुद को देखना और खुद को बदलना चाहिए। अगर प्रत्येक व्यक्ति ये सीख लेगा कि उसे अपने आप को पहले बदलना है तो दुनिया में अपने आप ही बदलाव आ जाएगा। चलिए बच्चों, आज हम कुछ बहुत अच्छा मज़ेदार करने वाले हैं। क्या है? पार्ट चार, कश्मीरा। देखिए, इसमें कश्मीरी लड़की आपको बताई गई है, ये नहीं है। देखिए, यहाँ पे दो आपको बताए गए हैं। इसमें क्या करना है आपको, लगभग सेम ही है, पर इसमें कुछ अंतर दिए गए हैं। ठीक है, कुछ अंतर दिए गए हैं दोनों में जो आपको ढूंढ कर लिखना है। आपकी पुस्तक में ऑलरेडी ये चित्र दिया गया है बच्चों, आप अपनी पुस्तक के चित्र को देखते हुए ही अंतर ढूंढोगे। तो चलिए, मैंने कैसे किया है बच्चों, देखिए पहले मैं आपको पहले अंतर बता देती हूँ थोड़े बहुत। देखिए, ये जो चप्पू का आकार है बच्चों, ये पान के आकार का है और ये कैसा है, चौकोन है। पहला अंतर। दूसरा देखिए, यहाँ पे नीचे फूल फूल है, यहाँ पे फूल नहीं है। ठीक है। तीसरा अंतर, यहाँ पे देखिए इन्होंने कड़े पहने हैं हाथ में, यहाँ कड़े नहीं हैं। चौथा, यहाँ पे जो वृक्ष है वो नहीं है, वो है, यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे देखिए पहाड़ पे बर्फ है, यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे पंछी देखिए, यहाँ पे तीन पंछी है, यहाँ पे दो ही पंछी है। मैंने पांच तो हमका अंतर बता ही दिए बच्चों। अब आपको क्या करना है कि और अंतर है बच्चों, आपको बहुत बारीकी से ढूंढना है। देखिए जैसे यहाँ पे और एक बता देती हूँ। यहाँ पे देखिए इसका रंग और इसके रंग में अंतर है। ठीक है, ऐसे कुछ अंतर है जो आपको क्या करना है, अपने कॉपी में लिखने है। कैसे लिखना है कि तारीख, पाठ का नाम, कश्मीरा, चित्र एक और चित्र दो। मतलब पहले चित्र में क्या है और दूसरे चित्र में क्या नहीं है, या पहले चित्र में क्या नहीं है जो दूसरे चित्र में। तो सबसे पहले चप्पू का आकार चौकोर है, क्योंकि पहले पहले चित्र में क्या है, चप्पू का आकार चौकोर है और इधर पान जैसा है, तो चप्पू का आकार पान आकार का है। अब एक फूल नीचे गिरा है, सभी फूल गमले में हैं।
तीसरा, पाँच पक्षी उड़ रहे हैं, यहाँ पे चार पक्षी उड़ रहे हैं। तो आपको क्या करना है बच्चों, ऐसे ही कम से कम सात अंतर, मैंने आपको बता ही चुकी हूँ, फिर भी आप ढूंढो, कम से कम सात, सात से ज़्यादा भी आप लिख सकते हो, पर कम से कम सात लिखने हैं। और एक के नीचे एक, एक लाइन छोड़ के सात अंतर आपको लिखने हैं। और सफाई से लिखिए बच्चों, ढूंढ ढूंढ के लिखिए। मैंने आपको बताए हैं, फिर भी मैं फिर कह रही हूँ बच्चों कि कम से कम सात होने चाहिए। सात से ज़्यादा भी हो सकते हैं, पर कम से कम सात अंतर होने चाहिए। पर मैं फिर से आपको अंतर बताती हूँ। देखिए, चौकोर, पानाकार, फूल गिरा है, यहाँ पे फूल नहीं गिरा है, यहाँ पे कड़े पहने हैं, यहाँ पे नहीं पहने हैं, पंछी, बर्फ, वृक्ष। आपको यह अपने कॉपी में लिखना है। और आ, हम अगली कक्षा में मिलेंगे। बहुत मज़ेदार है बच्चों, अपनी बुक से करके देखिए। धन्यवाद।